आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। करते हैं वीडियो को। आज हम एनवायरनमेंट के इम्पोर्टेंट टॉपिक भारत की कुछ प्रमुख नदियों के MCQ को डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन, गंगा नदी निकलती है। ऑप्शन देखिए, अरावली श्रेणी से, लद्दाख ग्लेशियर से, गंगोत्री ग्लेशियर से और मिलाप ग्लेशियर से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number C, Gangotri glacier से। दोस्तों गंगा नदी जो है वो सांस्कृतिक महत्व की दृष्टि से भारत की सबसे महत्वपूर्ण पवित्र नदी कहलाती है और गंगा का उद्गम स्थल जो है वो उत्तराखंड के उत्तरकाशी जनपद के उनतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित गौमुख के निकट गंगोत्री हिमानी या गंगोत्री ग्लेशियर से होता है। इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। और दोस्तों इसे यहाँ क्या कहते हैं? भागीरथी भी कहते हैं। और देवप्रयाग में भागीरथी अलकनंदा से मिलती है और इसके बाद दोनों की जो संयुक्त धारा को उसको क्या कहा जाता है? गंगा के नाम से जाना जाता है। और यह भारत की सबसे लंबी नदी है। और बात करते हैं लंबाई की, तो इसकी लंबाई दोस्तों 25-25 किलोमीटर है, ध्यान में रखिएगा। और जो भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है, पांच राज्यों के नाम कौन-कौन से हैं? तो देखिए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार और पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल में गंगा नदी को क्या कहा जाता है? पद्मा के नाम से जाना जाता है। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शन देखिए, यमुना, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, गंगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्मपुत्र। देखिए दोस्तों तिब्बत की जो सांगपो नदी है वो भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है और ब्रह्मपुत्र जो है वो विश्व की सबसे बड़ी नदियों में से एक है। बात करते हैं इसकी लंबाई की, तो इसकी लंबाई है पच्चीस अस्सी और भारत में इस नदी की लंबाई कितनी है? तो तेरह छियालीस किलोमीटर। दोस्तों ध्यान में रखना ये दोनों आंकड़े जो है वो किलोमीटर में है और ये विश्व में इसकी लंबाई है और ये भारत में इसकी लंबाई है। अब देखिए दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी जो है यह मानसरोवर झील के निकट, यानी कि तिब्बत में जो मानसरोवर झील है उसके निकट चोमायुंग डंग हिमानी से निकलती है और ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांपू या सांपो नदी कहा जाता है और इसका तिब्बती भाषा में अर्थ क्या है? पवित्र करने वाली नदी। और दोस्तों ये जो है विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप समूह मांजुली जो है इसी नदी पर स्थित है। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्मपुत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है, निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? ऑप्शन देखिए, स्वर्ण रेखा, दोस्तों ये रेखा होगा, माफ़ी चाहूँगा, टाइपिंग मिस्टेक हो गई। बी सिंधु, सी ताप्ती और डी नर्मदा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण रेखा। दोस्तों स्वर्ण रेखा नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है और यह भारत के झारखंड राज्य में बहने वाली एक पहाड़ी नदी है और यह रांची नगर से 16 किलोमीटर दूर दक्षिण पश्चिम में स्थित एक नगड़ी गांव में रानी चुआ नामक स्थान से निकलती है तथा बालेश्वर नामक स्थान पर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसलिए स्वर्ण रेखा नदी। अब देखिए दोस्तों, ताप्ती, नर्मदा और सिंधु ये नदियां तीनों जो है ये कहाँ गिरती हैं? तो ये गिरती हैं अरब सागर में। ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी है, यानी कि कौन सी है? ऑप्शन देखिए, लूनी, साबरमती, नर्मदा और ताप्ती। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नर्मदा। दोस्तों भारत में पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी नर्मदा है और इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है तेरह बारह किलोमीटर और यह नदी भ्रंश नदी का उदाहरण है। और लूनी नदी की बात करते हैं तो इसकी लंबाई है 320 किलोमीटर और साबरमती की लंबाई की बात करें तो साबरमती की लंबाई है 371 किलोमीटर तथा ताप्ती नदी की लंबाई है 724 किलोमीटर। जबकि सबसे लंबी नदी कौन सी है? नर्मदा नदी है, जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शन देखिए, पिंडारी ग्लेशियर, सतोपंथ ग्लेशियर, चौराबाड़ी झील, गंगोत्री ग्लेशियर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number D Gangotri glacier. दोस्तों भागीरथी नदी का उद्गम स्थल जो है वो गौमुख यानी कि गंगोत्री ग्लेशियर है, जो उत्तराखंड के उत्तरकाशी में स्थित है। और यह नदी देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलकर क्या बन जाती है? गंगा नदी का निर्माण करती है। और दोस्तों भारत में जो टिहरी बांध है वो इसी नदी पे बनाया गया है, ध्यान में रखिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए कुछ अन्य नदियां और उनके उद्गम स्थल को देखते हैं। तो देखिए आपके सामने सिंधु नदी, सिंधु नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तो ये देखिए कि मानसरोवर कैलाश पर्वत से, सतलज नदी मानसरोवर झील के निकट राक्साल झील से, झेलम नदी कश्मीर के बेरीनाग झरने से, चेनाब नदी लाहौल से बड़ा लाचा दर्रे के विपरीत दिशा में, रावी नदी हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में रोहतांग दर्रे से, ब्यास नदी की बात करें तो ये भी रोहतांग दर्रे से है।
बात करते हैं गंगा नदी, तो केदारनाथ चोटी के उत्तर में गौमुख से, रामगंगा नदी नैनीताल से, गोमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जनपद से। अब देखिए कोसी नदी प्रवाह सात धाराओं के मुख्य धारा अरुण नाम से माउंट एवरेस्ट के पास गोसाई थान की चोटी से कोसी नदी का उद्गम स्थल है। चंबल नदी मध्य प्रदेश के मऊ के निकट विंध्य पर्वतमाला की जानापाव पहाड़ी से, बेतवा नदी रायसेन जनपद मध्य प्रदेश के कुमरा गांव से निकलती है। केन नदी मध्य प्रदेश के सतना जिले के कैमूर पहाड़ी से, तमसा नदी कैमूर के पहाड़ियों में स्थित तामस कुंड नामक जलाशय से, सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ियों से सोनभद्र से, दामोदर नदी छोटा नागपुर का पठार पालमू यानी झारखंड से, ब्रह्मपुत्र नदी मानसरोवर झील के निकट आंगसी ग्लेशियर से, गोदावरी नदी नासिक महाराष्ट्र के पश्चिम घाट में त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से, कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पास जो है पश्चिमी घाट से, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक की पहाड़ी से, ताप्ती नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जनपद की मुल्ताई से निकलती है, महानदी मध्य प्रदेश के रायपुर जनपद में सिहावा के निकट से निकलती है, साबरमती नदी अरावली पर्वतमाला यानी कि राजस्थान से निकलती है, महानदी माही नदी विंध्य पर्वतमाला मध्य प्रदेश से निकलती है और गंडक नदी जो है वो तिब्बत के नेपाल सीमा पर धौलीगिरी पर्वत से श्रेणी से निकलती है। तो दोस्तों ये है कुछ इम्पोर्टेंट नदियाँ और उनके उद्गम स्थल, तो इनको देख लीजिएगा ध्यान से, इनसे भी प्रश्न जरूर बनते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी का नाम बताइए। बहुत इजी क्वेश्चन है और कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। ऑप्शन देखिए गंगा, कृष्णा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है, आप सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर एक गंगा। और इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है पच्चीस पच्चीस किलोमीटर। और दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा जो है वो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहलाता है। तो यह ये बात ध्यान में रखिएगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र जो है वो डेल्टा का निर्माण करती हैं और इनका डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहलाता है। और गंगा नदी का उद्गम स्थल आप सभी को पता है कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गौमुख के निकट गंगोत्री हिमानी से होता है और यहाँ इसे भागीरथी के नाम से भी जाना जाता है। और गंगा की दो शीर्ष धाराएँ हैं, अलकनंदा तथा भागीरथी, जो उत्तराखंड में देवप्रयाग में संगम करके गंगा का निर्माण करती हैं। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं गंगा नदी की सहायक नदी की। तो देखिए इसकी सहायक नदियाँ यमुना है, गंडक है, घाघरा है, टोंस है, सोन है, रामगंगा है, बागमती है, कोसी है। ये सभी नदियाँ जो हैं वो गंगा की सहायक नदी है। और गंगा नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी होगी? ऑप्शन नंबर ए गंगा नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदी के मिलने से गंगा बनती है? ऑप्शन देखिए, देवप्रयाग, गंगोत्री, कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, देवप्रयाग। दोस्तों देवप्रयाग भारत के उत्तराखंड में स्थित एक नगर एवं एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। यहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदियाँ मिलती हैं और इन्हीं नदियों के संगम के बाद इस नदी को आगे गंगा के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों यहाँ एक मान्यता है और इस मान्यता के अनुसार यहाँ देव शर्मा नामक एक तपस्वी ने कड़ी तपस्या की थी, जिसके नाम पर इस स्थान का नाम जो है वो देवप्रयाग पड़ा। अब देखिए बात करते हैं रुद्रप्रयाग की, तो यहाँ पे मंदाकिनी व अलकनंदा नदी जो है वो मिलती है और कर्णप्रयाग में पिंडार पिंडार नदी और अलकनंदा नदी मिलती है। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, और गंगोत्री से गंगा नदी का उद्गम स्थल है। तो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है? ऑप्शन देखिए, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गोदावरी। दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी जो है वो गोदावरी नदी है और यह नदी महाराष्ट्र के नासिक जनपद के त्र्यंबकेश्वर नामक स्थान से निकलती है। बात करते हैं इसकी लंबाई की, तो इसकी लंबाई है चौदह पैंसठ किलोमीटर, ध्यान में रखिएगा। और यह आंध्र प्रदेश के आलमपुर के निकट बंगाल की खाड़ी में गिरती है और इस नदी को वृद्ध यानी कि बूढ़ी गंगा के उपनाम से भी जाना जाता है। और देखिए दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की लंबाई की दृष्टि से अगर हम चार नदियों की बात करें तो सबसे नंबर वन पे कौन सी है? गोदावरी। दूसरा स्थान किसका है? तो ध्यान में रखिएगा दूसरा स्थान है कृष्णा नदी का और कृष्णा नदी की लंबाई कितनी है? तो 1400 किलोमीटर। और देखिए तीसरे नंबर पे कौन सी है? तो तीसरे नदी पे नंबर पे है नर्मदा नदी और इसकी लंबाई है तेरह बारह किलोमीटर। चौथे नंबर की बात करते हैं तो चौथे नंबर पे है ये देखिए महानदी और इसकी लंबाई है आठ सौ अंठावन किलोमीटर। और कावेरी नदी जो है वो पाँचवें नंबर की नदी है और इसकी लंबाई है 805 किलोमीटर। तो ध्यान में रखिएगा ये प्रायद्वीपीय लंबाई के हिसाब से इनको बताया है कि पांच जो है प्रमुख नदियां कौन सी हैं लंबाई के अनुसार प्रायद्वीपीय। तो पहले नंबर पे गोदावरी है और उसने यही पूछा है कि भारत में सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है, तो गोदावरी हमारा राइट आंसर होगा। अगर पूछता कि दूसरे नंबर की कौन सी बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है तो वो कृष्णा होता। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और गोदावरी नदी कहाँ गिरती है तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये गिरती है बंगाल की खाड़ी में और इसे वृद्ध गंगा, बूढ़ी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और महानदी जो है वो उड़ीसा में बहती है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। कृष्णा नदी पे कौन सा बांध है? तो ये अलमाटी बांध वो कृष्णा नदी पे बना हुआ है। तो दोस्तों सारे पॉइंट है जो इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का मुहाना डेल्टा नहीं है? यानी कि कौन सी नदी जो है वो डेल्टा निर्माण नहीं करती। ऑप्शन देखिए, गंगा, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र और ताप्ती। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ताप्ती। दोस्तों ताप्ती नदी जो है ये डेल्टा नहीं बनाती और ये एस्चुरी बनाती है, ध्यान में रखिएगा दोस्तों। और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी का जो डेल्टा है वो विश्व का यानी कि संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है। और देखिए साथ ही गोदावरी नदी भी डेल्टा का निर्माण करती है। तो ये तीनों चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये तीनों नदियाँ क्या बनाती हैं, डेल्टा का निर्माण करती हैं। और ताप्ती नदी किसका निर्माण करती है, एस्चुरी का निर्माण करती है। तो दोस्तों ध्यान में रखिएगा। और गंगा नदी जो है वो भारत की सबसे लंबी नदी है। और दोस्तों मध्य भारत की सबसे लंबी नदी की बात करें कौन है, तो मध्य भारत की सबसे लंबी नदी ध्यान में रखिएगा उसका नाम है नर्मदा। और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी कहलाती है, तो देखिए गोदावरी को दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कहते हैं। दोस्तों इनसे भी प्रश्न पूछा जाता है। और दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं, तो इसे भी दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, किसे, गोदावरी को। तो फिलहाल उसने हमसे क्या पूछा है कि कौन सी नदी का मुहाना जो है वो डेल्टा का नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी ताप्ती। तो उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? ऑप्शन देखिए, यमुना नहर, सिरहंद नहर, इंदिरा गांधी नहर, अपर बाणी दोआब नहर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इंदिरा गांधी नहर। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इंदिरा गांधी नहर जो है वो राजस्थान की प्रमुख नहर है और इसका पुराना नाम की बात करें तो राजस्थान नहर था। और दोस्तों ये जो है भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। और इसका निर्माण कब हुआ, तो इसका निर्माण ध्यान में रखिएगा 31 मार्च उन्नीस को इस नहर का निर्माण हुआ। कब हुआ? 31 मार्च उन्नीस को। और दोस्तों यह नहर जो है सतलज और ब्यास नदियों के संगम पर निर्मित हरिके बांध से निकाली गई है और यह भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल परियोजना कौन सी नदी पर है? ऑप्शन देखिए, सतलज नदी, ब्रह्मपुत्र, गंगा, कावेरी। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है और पूछा जाता है ये प्रश्न। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सतलुज नदी। तो दोस्तों सतलुज नदी जो है वो पंजाब राज्य में स्थित है और इसी नदी पर जो है वो भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना स्थापित की गई है। और ये परियोजना जो है तीन राज्यों की है संयुक्त परियोजना, कौन-कौन सी, तो राजस्थान, पंजाब और हरियाणा। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों ये तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है भाखड़ा नांगल परियोजना, और ये सतलुज नदी पर बनाई गई है। और इस परियोजना की आधारशिला की बात करें कि कब रखी गई, तो 17 नवंबर 1955 को। उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जे एल नेहरू।
जे एल नेहरू जी ने इसकी आधारशिला रखी। और दोस्तों इसका निर्माण अमेरिका बांध निर्माता एक कंपनी है जिसका नाम हार्वे स्लोकेम के निर्देशन के अनुसार मतलब कब किया गया तो अक्टूबर उन्नीस में इस परियोजना को कंप्लीट किया गया, यानी कि पूरा किया गया। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो भाखड़ा नांगल बांध कौन सी नदी पे है तो वो सतलज नदी पर है और सतलज नदी पंजाब में स्थित है। और दोस्तों ये जो है भाखड़ा नांगल परियोजना, ये तीन राज्यों की संयुक्त तो परियोजना है, राजस्थान, पंजाब और हरियाणा। दोस्तों सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एक रहता है और जो भी हम एक्सप्लेन करते हैं उससे भी क्वेश्चन बनते हैं और पूछे जाते हैं, तो ध्यान से सुना करिए दोस्तों। और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध किस नदी पर बना हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। ऑप्शन देखिए, भागीरथी, हुगली, अलकनंदा, गंगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भागीरथी नदी। दोस्तों टिहरी बांध जो है वो भागीरथी नदी पे बना हुआ है, ध्यान में रखिएगा दोस्तों।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।